स्मार्ट टीवी में यूटूब की इस प्रकार से चलाएं तो इस वीडियो को पूरा अंतर जरूर देखना हेलो दोस्तों आज के उडियो में मैं बताऊंगा कि अगर आपके घर स्मार्ट टीवी है तो किस प्रकार से आप अपने स्मार्ट टीवी में यूटूब चला सकते हैं तो इस वीडियो को अंतर जरूर देखने तो वीडियो को शुरू करने से पहले आपको यह बताऊंगा कि आप किस प्रकार से कर सकते हैं तो आपको इसमें डाटा किया सकता होगा तो आप वाइफाय कनेक्टर के माध्यम से इसमेई डाटा चला सकते हैं तो अगले वीडियो में बताया हूँ तो इसको देखकर आप कर सकते हैं तो वीडियो को शुरू करती हैं सब से पहले एफसब पर जाना है एपसर पर जाने के बाद आपको प्लेश्टोर ओपन करना है फिर इसमें सर्च मानना है यूटूब तो इसमें आपको पता होगा कि स्मार्ट टीवी में आप रिमोट के माध्यम से ही करते हैं तो यह देखिए मैं रिमोट के जरिये से कर रहा हूँ तो यहाँ पर यूटूब टैपिक करना है फिर इससे सर्च मार देना है सर्च के मानने के बाद इस तरह का आजाएगा ओप्सन फिर आपको ओपन नहीं करना है तो आपको जाना पड़ेगा ब्राउजर में फिर इसको बैक कर देने डाउनलोड हो गया है इसलिए तो आपको ब्राउजर पर जाकर आप यूटूब को किस प्रकासर चला सकते हैं तो यह देखिए ब्राउजर ओपन करने के बाद इस तरह का ओप्सन आजाएगा तो आपको गूगल पर सर्च करना है जो भी वीडियो देखने है तो मैं आपको सर्च कर बता देता हूँ तो यहां पर मैं सर्च मानूँगा गुलू कुमार साहुची कि अपना हुआ है तो यह देखिए गोलु कुमार साहुची आ रहे हैं पिर आपको यहाँ पर सर्च मानने का उप्षान आ जाए है उसमें आपको सर्च मानने है पर इस तरह का जाएगा वीडियो तो आपको पहले वाली वीडियो दिखाऊंगा तो यह देखिए इस तरह उपन कर लेंगे तो यह देखिए यूटूब वाला पंसा आ गया है इस तरह आप किसी भी वीडियो को यूटूब के माध्यम से चला सकते हैं तो वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। एवं वीडियो को लाइक, शेयर। वीडियो को बड़ूब को यह दो दो आप हैं झाल झाल